दोस्तों, अगर आपका डेली कंप्यूटर टाइपिंग का काम है और आप डेली keyboard पे टाइप कर कर के थक गए हो, पक गए हो और परेशान हो चुके हो कुछ इस तरह से, तो मैं आपको कहूँगा कि भाई अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ, मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे एक ट्रिक्स जो बिना keyboard के छुए आप टाइपिंग कर सकते हैं। हाँ, बोलोगे कुछ भी बोल रहे हो सर, बिना keyboard के छुए कोई टाइप कर सकता है क्या? ऐसा अगर आपका सवाल है तो मैं कहूँगा जी हाँ, आप बिल्कुल कर सकते हैं voice typing के जरिए। और voice typing के एक ऐसी मेथड आपको बताने वाला हूँ जहाँ पे आप हिंदी में भी बोल के टाइप कर सकते हो, इंग्लिश में भी बोल के टाइप कर सकते हो, आपकी जो भी लैंग्वेज है, मराठी, गुजराती, आप बोल के वहाँ पे टाइप कर सकते हो जहाँ पे आपको keyboard को टच करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर टीचर हो या फिर आप कोई भी हो, लाइक कंप्यूटर ऑपरेटर हो, तो आपको इसके बारे में जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। कल जाकर आपको कुछ टाइप करना है कंप्यूटर में तो उस टाइम पे आपका अगर टाइपिंग स्पीड नहीं भी है तो भी आप टाइप कर सकते हैं बोल के। कैसे करना है आइए जानते हैं इस वीडियो में डिटेल में। मैं Satish complete technology channel में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो आइए, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम keyboard को बिना टच किए हुए कंप्यूटर पे टाइप कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले ज़रूरी होता है एक माइक, जैसे कि यहाँ पे लगाया हुआ है। ऐसा इतना बड़ा माइक की ज़रूरत नहीं, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे दूंगा Boya mic, जो कि 800-900 रुपये में आ जाता है, जिससे आपका बहुत काम आसान हो सकता है। आप कंप्यूटर में उसे कनेक्ट कर सकते हैं और बोल के टाइप कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास ऐसा माइक नहीं है तो आप जुगाड़ कर सकते हैं, आपका जो मोबाइल का हेडफोन है उसे भी कनेक्ट करके माइक को एक्सेस कर सकते हैं, राइट। मोबाइल का हेडफोन तो सबके पास रहता है जनरली। तो आपको माइक की ज़रूरत है सबसे पहले, क्योंकि आप बोल के टाइप करने वाले हो। और माइक कनेक्ट करने के बाद आपके कंप्यूटर को माइक कनेक्ट कीजिएगा। माइक कनेक्शन आपको पता रहेगा, ऑडियो जैक रहते हैं, उसमें आप माइक कनेक्ट कर सकते हैं कंप्यूटर में। तो माइक कनेक्ट करने के बाद आपको आना है गूगल डॉट कॉम पे, जो कि मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। और यहाँ पे आपको गूगल डॉक सर्च करना है, जिसमें आपका ईमेल आईडी एक लॉगिन रहना चाहिए। याद रखिए, जीमेल में आपका एक ईमेल आईडी लॉगिन रखिए और Google Docs आपको सर्च करना है। सिंपल है बहुत, अगर आपने पहले इस्तेमाल किया है तो वेल एंड गुड, नहीं किया तो ध्यान से देखिएगा। Google Docs free online document editor, मैं यहाँ पे क्लिक करने वाला हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है गो टू डॉक्स करके एक ऑप्शन, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा गो टू डॉक्स, राइट, ये दिखाई दे रहा है। गो टू डॉक्स पे मैं जैसे क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपको ब्लैंक वाले सेक्शन पे क्लिक करना होगा, क्योंकि यहाँ पे रेडीमेड बहुत सारे डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं। ये microsoft word की तरह ही Google Docs आपको सारे फीचर्स अवेलेबल करके देता है, लेकिन microsoft word में voice typing नहीं होता, यहाँ पे voice typing काफ़ी इंटरेस्टेड है, राइट। तो यहाँ पे Google Docs आपके सामने ओपन हो गया। इस फाइल को आप चाहिए तो यहाँ से सेव कर सकते हैं। ऊपर देखिए ये जो फाइल का नाम है, यहाँ पे आप फाइल का नाम दे सकते हैं। अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट की जगह आप फाइल का नाम देके सेव करके रख सकते हैं। आपको इस फाइल को जो भी सेव करना है, जैसे मैं इसको सेव कर रहा हूँ complete technology. अब यहाँ पे फाइल का नाम मैंने दे दिया और मैं यहाँ पे टाइप करके दिखाने वाला हूँ, लेकिन मैं keyboard से टाइप नहीं करना चाहता हूँ, मैं माइक से बोलना चाहता हूँ और ये टाइप होने वाला है। तो मैं सबसे पहले जाऊँगा यहाँ पे टूल्स में, voice typing में, ये दिखाई दे रहा है टूल्स के अंदर voice typing ऑप्शन, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। बहुत ही सिंपल है, जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आ रहा है भाई माइक स्टार्ट करो, लेकिन ये इंग्लिश यूएस में टाइप होगा। तो पहले हम इंग्लिश में टाइप करके देखेंगे, फिर हिंदी में देखेंगे, फिर मराठी और गुजराती अलग अलग लैंग्वेज में देख लेते हैं। ट्रायल मैं दिखाने वाला हूँ कि कैसे टाइप होता है अलग अलग लैंग्वेज में, तो आपको आइडिया आ जाएगा। सो सबसे पहले हम इंग्लिश में टाइप करते हैं। Now here I am going to say something. Now you can see without touching keyboard everything is typed properly. You don't have to touch the keyboard, <laughs> right guys? So you can do it without touching keyboard. तो अब मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। अब ये आपको दिखाई दे रहा है कि जो मैंने बोला था वो इंग्लिश में यहाँ पे टाइप हो चुका है। हाँ, कभी-कभी ये वर्ड गलत ले सकता है, वो डिपेंड ऑन योर प्रोनाउंसिएशन, आप कैसे प्रोनाउंस कर रहे हो इस वर्ड को, उसे आप मैन्युअली करेक्ट कर सकते हैं। ये मैंने इंग्लिश में टाइप कर दिया है। अब मैं इसे टाइप करना चाहता हूँ हिंदी में, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इंग्लिश की जगह और यहाँ पे मैं हिंदी सेलेक्ट करूँगा। नीचे आपको स्क्रॉल करना है and you can see there are lots of languages, और यहाँ पे मैं हिंदी सेलेक्ट करता हूँ। अब मैं हिंदी में आपसे बात करूँगा। अब जैसे ही मैं इस पे क्लिक करता हूँ और जो भी मैं आपसे बात करता हूँ वो पूरा का पूरा हिंदी में टाइप होके यहाँ पे आएगा। हाँ, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक दो वर्ड वो गलत ले सकता है, उसे आपको मैन्युअली चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कभी-कभी आपके जो रूम है जहाँ पे आप बात कर रहे हो माइक पे, वहाँ पे नॉइज़ हो सकता है या फिर आपका प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है। तो ये एक मशीन है भाई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, एआई टूल है, तो फिर वहाँ पे कभी-कभी कुछ तो गलत आ सकता है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारा काम आपका आसान होने वाला है। जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे यहाँ पे ये पैराग्राफ टाइप होके आपके सामने दिखाई दे रहा है दोस्तों। और इतना ही नहीं, आप अलग लैंग्वेज में भी टाइप कर सकते हैं। मैं इसे स्टॉप करता हूँ अभी। तो अब मैं आपको इसमें मराठी में भी टाइप करके दिखाता हूँ। हिंदी की जगह मैं यहाँ पे मराठी चूज करता हूँ। तो अब मैं जैसे यहाँ पे माइक पे क्लिक करता हूँ, थोड़ा सा मैं यहाँ पे मराठी में बात करूँगा अभी। तर मी जे पण बोलत आहे ते इकडे टाईप होत आहे। तुम्ही पाहू शकता मित्रांनो, इकडे ते प्रॉपरली टाईप होत आहे मराठीमध्ये। तो अगर आप महाराष्ट्रियन हैं और आप चाहते हैं कि इसे आप मराठी में भी टाइप करें तो आप आसानी से कर सकते हैं। हम एक और लैंग्वेज को ट्राई करते हैं। यहाँ पे मैं गुजराती में भी ट्राई करता हूँ, थोड़ी बहुत गुजराती मुझे भी आती है। तो मैं यहाँ पे मराठी की जगह गुजराती लेता हूँ।
और मैं यहाँ पे फिर से बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। નમસ્કાર, હું હમણાં જે વાત કરી રહ્યો છું એ ગુજરાતીમાં કરી રહ્યો છું અને ગુજરાતીમાં ટાઈપ થઈ રહ્યો છે। તમને દેખે છે ને, ગુજરાતીમાં टाइप થઈ રહે છે મિત્રો। तो देखा आपने, मैंने गुजराती में बात किया और ये गुजराती में टाइप हो गया, राइट। इस तरह से आप गुजराती में बात करके भी टाइप कर सकते हैं। आपको और कुछ तमिल तेलुगु आती है तो, तो वो भी आप कर सकते हैं। जो भी लैंग्वेज आपको आती है उसमें आप बात करके यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। मुझे ये दिखाना है कि भाई कोई भी लैंग्वेज में बेसिकली आप keyboard को बिना टच किए हुए टाइप कर सकते हैं। मैंने सारे एग्जाम्पल आपको बताया, प्रैक्टिकली करके भी दिखाया। हवा में बातें मुझे करना अच्छा नहीं लगता, मैं प्रैक्टिकल दिखाता हूँ और मेरी सारी चीज़ें प्रैक्टिकली मैं करके हमेशा दिखाता हूँ। सो डेफिनेटली आपको ये अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा तो आपने लाइक शेयर और कमेंट किया होगा। साथ ही में मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी वेबसाइट है जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज के ऑफर चल रहे हैं। लर्न मोर प्रो डॉट कॉम नाम की वेबसाइट है और लर्न मोर ऐप है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो एक बार जरूर चेक कीजिए। आईएसओ सर्टिफाइड कंप्यूटर कोर्सेज घर बैठे बैठे सीखने का मौका आपके लिए है दोस्तों। आप घर बैठे बैठे वर्डप्रेस का कोर्स कर सकते हैं, आप कर सकते हैं हमारा यूट्यूबर बनने का पूरा का पूरा गाइड का कोर्स, एक्सेल वीबीए मास्टरी कर सकते हैं, आप गूगल शीट्स का कोर्स कर सकते हैं, आप टैली कर सकते हैं, आप कोरल ड्रॉ कर सकते हैं, आप पूरा का पूरा डीसीए कोर्स हमारे प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं घर बैठे बैठे आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ, और बहुत ही कम चार्जेस में कोर्सेज अवेलेबल है। आप जब चाहिए तब सीख सकते हैं, रिपीटेड सीख सकते हैं क्योंकि ये ऑनलाइन अवेलेबल है। जैसे आप कोर्स इनरोल करोगे आपके डैशबोर्ड में एक्टिवेट होगा और सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलेगी। अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमने हमारे ऐप की लिंक दे दी है, वेबसाइट की लिंक दे दी है, ज़रूर चेक कर लेना। और उस पर व्हाट्सअप सपोर्ट का नंबर भी हमने आपके लिए दे दिया है, छोड़ दिया है, आप पकड़ लेना। मतलब नंबर पे आप व्हाट्सअप करके सवाल पूछ सकते हैं अगर आपको कुछ और सवाल है तो। फिलहाल तो सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं रहेगी क्योंकि आप एक बार वेबसाइट पे कोर्स चेक करोगे तो कोर्स के कंटेंट आपको पता चलेंगे कि कितने एडवांस है। So that's it guys, video को ऑलरेडी लाइक तो किया ही होगा। हमारे जितने भी चैनल है या हमारे और भी वीडियोज़ हैं तो उन्हें ज़रूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना। मिलता है अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल भी रखना। Bye bye.